हम 105 मॉड्यूल कवर कर चुके हैं। सो, इस मॉड्यूल में हम उसी टॉपिक को फिनिश करेंगे कि cultural shades of religious practice. तस्वीरों की ज़बान में बात करते हैं। आपको हर रंग और नस्ल के लोग जो हैं वो नमाज एक ही अंदाज़ में पढ़ते हुए मिलेंगे। ये सेंट्रल मॉस्क लंदन की है, आपको सब्ज़ मस्जिद नज़र आ रही है, वो बाली की एक मस्जिद है इंडोनेशिया की, और नेपाल की एक मस्जिद नज़र आ रही है। अच्छा, अब मस्जिद में कुछ चीज़ें ज़रूर कॉमन होती हैं, मसलन उसमें गुंबद भी होगा, उसमें एक मीनार भी होगा, उसमें एक सहन होगा, उसमें सफ़ों की जगह होंगी। जैसे चर्च बनते हैं या मंदिर बनते हैं तो उनमें कुछ चीज़ें किसी भी कल्चर में वो उस कल्चर की कोई टाइलें लग जाएंगी, उस कल्चर की कोई खिड़कियां लग जाएंगी, लेकिन जो उसके स्पेस के प्रिंसिपल हैं, असूल हैं कि ये बनना कैसे है इबादतगाह को, वो एक ही जैसे होते हैं। लेकिन उस मुल्क का एक झलक वहाँ के कल्चर की, मैंने कहा था ना कल्चर में मटेरियल ऑब्जेक्ट्स होते हैं, यानी वो चीज़ें जो नज़र आती हैं, बनी हुई होती हैं। तो आर्किटेक्चर कल्चर का एक बड़ा हिस्सा है। तो हर मुल्क की मस्जिद या चर्च या मंदिर इतना दिलचस्प होता है कि उसमें वहाँ के कल्चर की एक झलक नज़र भी आएगी, लेकिन कुछ असूल बुनियादी एक जैसे होंगे। आपको नज़र आएगा कि ये भी एक जजीरे पे एक नौजवान ईद की नमाज के लिए जा रहे हैं, और ये ईद है मलेशियन या इंडोनेशियन एक फैमिली में, तो वो तस्वीरें भी खींच रहे हैं हम सब की तरह, लेकिन उन्होंने सफ़ेद कपड़े पहने हुए हैं, हमारी तरह बहुत ज़्यादा रंग बिरंगे नहीं पहने हुए। तो क्या पता ईद की नमाज में वहाँ यही कल्चर चल रहा हो। लेकिन उसके साथ उनके खाने ज़रूरी नहीं वो सेवैयाँ खा रहे हो ईद के दिन या शीर खुरमा, लेकिन मीठा ज़रूर है और फैमिली मिल के खाती है, ये एक असूल ज़रूर है ईद का। तो ये हैं रिलीजियस प्रैक्टिस के कुछ Cultural Shades जो बड़े वैरायटी में होते हैं और दिलचस्प होते हैं। आपको कैलिफोर्निया की एक मस्जिद में रमज़ान की टाइमिंग्स का एक जो है वो अक्स नज़र आ रहा है, और ये जितनी मस्जिदें दूसरे मुल्कों में मैंने देखी हैं वहाँ रमज़ान की टाइमिंग्स कई मस्जिद की वेबसाइट पे भी होती हैं, वहाँ लगी हुई भी होती हैं, कम्युनिटी के कोई ग्रुप होता है उसमें भी पोस्ट हो जाती हैं कि यहाँ पे रमज़ान की ये ये औकात हैं। जैसे हमारे यहाँ कैलेंडर आता है रमज़ान में, बस फ़र्क ये है कि मौसम बदलता है। हमारे यहाँ गर्मी जो है के रोज़े जो हैं वो लंबे ज़रूर होते हैं, लेकिन उनके जो गर्मी के रोज़े हैं वो हमसे भी बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं। रात को दस बजे अफ्तार हो रही है और सुबह ढाई और तीन बजे सहर हो रही है। So it was a a great adjustment, but रोज़े तो हमेशा गुजर ही जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जून के हों या जनवरी के हों। तो ये नोटिस किया कि उन दिनों में मुल्क का कल्चर शहर का नहीं बदलता। मुसलमान मुल्कों में रमज़ान के दिनों में पूरे शहर का कल्चर बदल जाता है। सो ये cultural shades of religious practice हैं जिनमें कुछ चीज़ें कॉमन हैं और कुछ चीज़ें जो हैं वो दूसरे कल्चर में जाके इबादत उसी तरह करते हैं लेकिन उसमें कोई रंग शामिल हो जाता है। मुस्लिम कम्युनिटी इन रशिया, अब इसमें आपको चर्च के एक नुमाइंदे जो बिल्कुल लेफ़्ट को हैं, जिनके गले में एक हार सा है, उनके साथ प्रीस्ट या रैबाई ज्यूइश, उनके साथ जो सफ़ेद पगड़ी और चोगे में है वो रशिया के एक मुस्लिम इमाम है और जिनसे वो मिल रहे हैं वो उनके पोप होंगे। तो यानी जब मुस्लिम कम्युनिटी वहाँ होती है तो तब भी उनका जो मुस्लिम लिबास है और जो उनकी इबादत है और जो उनका फेथ है वो तो वैसे ही रहता है, लेकिन वो किसी और ज़बान में बात करते हैं, जुमे का खुतबा किसी और ज़बान में देते हैं, वो रोज़े में कुछ और खाते हैं, वो हज करने जाते हैं तो सब कुछ वही करते हैं जो हज में सब लोग कर रहे होते हैं। तो यही चीज़ बाकी मज़ाहिब में भी है कि जब भी उनकी कोई कम्युनिटी किसी और मुल्क में रहती है तो वो अपने दीन को प्रैक्टिस करती है, लेकिन Cultural Shades उसमें आते हैं और यही इंसानी तनव्वो है।